गुजरात मां एक तरफ चोमासू विदाय लई रहूं छे अने बीजी तरफ अर्भी समुद्रमां हल्चल शरू थाई गई छे। हाल लक्षद्विप अने तेनी आसपासना विस्तारों मां एक साइक्लोनिक सर्क्यूलेशन सरजायूं छे। हवामान विभागनू कहवू छे के आ सिस्टम अर्भी समुद्रमां हजी वधारे मजबूत बन्षे अने पचीते दर्यानी अंदर आगल वधे तेवी शक्यता देखाई रही छे। गुजरात मां हाल मोटा भागना विस्तारों मां थी चोमासाय विदाय लई लिधी छे अने सौराष्ट्र, कच, उत्तर गुजरात, मध्य गुजरात तथा दक्षिन गुजरातना विस्तारों मां वर्साद बंध थाई गयो छे। अरवी समुद्रमा सिस्टमनी वच्चे हवामान विभागनू कहवू छे गुजरातना बाकीना विस्तारों मां थी पन चोमासू बेके तरण दिवसों मां विदाय ले तेवी अनुकूर परिस्थितियों सरजाई रही छे। भारतमा आवर्षे चोमासाना चार महीना दर्मियान सरेराश करता वधारे वर्सात पड़यो छे अने गुजरातमा चोमासामा सरेराश्थी वधार वर्सात थयो छे। हवामान विभागना कहवा प्रमाने लक्षद्विपनी आसपास बनेलू साइक्लोनिक सर्क्यूलेशन मजबूत बन्षे अने 9 ओक्टोबर ना रोज ते लोप्रेशर एरिया बने तेवी संभावना देखाई रही छे। भारतनी खानगी हवामान एजनसी ना जनाव्या प्रमाने आ साइक्लोनिक सर्क्यूलेशन ए आवनारा वावाजोडा पहलाना संकेत छे। एटले के आ सिस्टम वधारे मजबूत बनीने वावाजोडू बनी शके छे। स्कायमेट प्रमाने आ सिस्टम त्रंथी चार दिवस लक्षद्वीपनी आसपास ज रहेशे अने ते बाग ते मजबूत बन्षे अने पछी दर्यामा आगल वधे तेवी संभावना छे। हवामान विभागे जारी करेला बुलेटीन प्रमाने मोटा भागना हवामानना मोडल एवू दर्शावी रहा छे के 9 ओक्टोबर ना रोज लोप्रेशर एरिया बन्षे। हवामानना मोडलो एवू दर्शावी रहा छे के आ सिस्टम वधारे मजबूत बन्षे अने अग्यार्थी 13 ओक्टोबर ना रोज ते डिप्रेशन मा फेरवाई जशे। कायमेटनू कहवू छे के संभवित तोफान के वावा जोडा विशेनी खूब वहली माहिती सचोट होती न थी, मोटा भागना मोडल्स चार थी पांच दिवसनी आगाही वधारे स्पष्टरूपे करे छे परन्तु लाम्बा गाडानी आगाही मा फेरफारो थता होई छे। कि अशожет करे जाए जानी आगतो आग जारे स्बस्टरूपे करे जारे स्पष्टरूपे करे चुले न थी य हम बहुतेरस करे चारे से जागतों छेए संवसे टी टूए